नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मुकेश और आप देख रहे हैं MSTechTalks। आज की वीडियो में मैं आपके साथ में जानकारी शेयर करूंगा एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में जिसकी आवश्यकता हम सभी को होती है। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या काम करते हैं, चाहे आप एक स्टूडेंट हैं, चाहे आप एक टीचर हैं या फिर कोई प्रोफेशनल हैं, इस एप्लीकेशन की आवश्यकता हम सभी को पड़ती है। जब हमें किसी डॉक्यूमेंट को साइन करना होता है तब हमें एक अलग एप्लीकेशन की आवश्यकता पड़ती है। जब हम किसी डॉक्यूमेंट को स्कैन करना चाहते हैं तब हमें एक एप्लीकेशन की आवश्यकता होती है। जब हम कोई वर्ड की फाइल क्रिएट करना चाहते हैं, एक्सेल फाइल या पावर पॉइंट फाइल क्रिएट करना चाहते हैं, तब भी हमें एक एप्लीकेशन की आवश्यकता होती है। कभी-कभार हमें वर्ड टू पीडीएफ कन्वर्ट करना पड़ता है या कभी हमें पीडीएफ से वर्ड में कन्वर्ट करना पड़ता है या फिर हमें पिक्चर्स से पीडीएफ में कन्वर्ट करना हो, तो इन कामों के लिए हम तरह-तरह की एप्लीकेशंस तलाश करते हैं और उनको अपने mobile में इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं, या फिर हमें एक कंप्यूटर का इस्तेमाल करना पड़ता है। लेकिन मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताता हूं जिसके अंदर आपको ये सारे फीचर्स एक साथ देखने को मिलते हैं और आपको किसी भी तरह से कंप्यूटर या लैपटॉप की आवश्यकता भी नहीं होगी और आप अपने mobile के ऊपर ही सारा काम कर सकते हैं, चाहे फिर आपके पास में एंड्रॉयड का mobile हो या फिर आईओएस वाला एप्पल का mobile हो। मैं बात कर रहा हूं Microsoft mobile office एप्लीकेशन के बारे में, जो कि बिल्कुल फ्री है और बहुत सारे काम एक साथ इस एप्लीकेशन के अंदर आप कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना होगा। इसके बाद में सर्च बार में आप टाइप करेंगे office, तो आपको जो पहली एप्लीकेशन दिखाई देगी वो होगी microsoft office, जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इसको आप अपने mobile में इंस्टॉल कर लीजिए। केवल इस एक एप्लीकेशन के जरिए आप तरह-तरह के काम कर सकते हैं। जैसे ही एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाती है इसको आप ओपन कर लीजिए। ये एप्लीकेशन आपसे परमिशन मांगेगी, उसमें आप अलाउ कर दीजिए। इसके बाद गेट स्टार्टेड पे क्लिक करके इसको स्टार्ट कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन में आप अपने microsoft अकाउंट के ज़रिए या जो भी आउटलुक की ईमेल आईडी आप यूज़ करते हैं उस ईमेल आईडी के ज़रिए लॉगिन कर सकते हैं, या फिर आप साइन इन लेटर पर क्लिक करके इसको आप स्किप कर सकते हैं। इसके बाद फिर से ये प्राइवेसी के रिगार्डिंग आपसे परमिशन मांगेगा, आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और डोंट सेंड ऑप्शनल डेटा पे क्लिक करना है। इसके बाद में इसको क्लोज कर देना है। इसके बाद में ये प्रीमियम प्लान परचेज करने के लिए आपसे कहती है, लेकिन आपको स्किप फॉर नाउ पर क्लिक कर देना है। तो यदि हम इसको परचेज नहीं करना चाहें तो फ्री में इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन का बिल्कुल सिंपल सा इंटरफेस आपको दिखाई दे रहा है। मैं आपको बताता हूं यहाँ पर आप क्या-क्या काम कर सकते हैं। जैसे ही आप एक्शंस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर एक मेनू आपके सामने ओपन हो जाता है और आप देख सकते हैं यहाँ पर आप कई तरह के काम कर सकते हैं, जैसे कि ट्रांसफ़र फाइल्स। यहाँ से फाइल्स आप अपने कंप्यूटर के अंदर ट्रांसफ़र कर सकते हैं और कंप्यूटर की फाइल्स को अपने mobile पर भी रिसीव कर सकते हैं, लेकिन फाइल की जो मैक्सिमम साइज़ है वो 30 एमबी तक की होगी। इसके बाद में दूसरा ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है शेयर नियर बाय, यानी आपके जो नज़दीकी डिवाइसेज हैं वहाँ पर भी या उनके साथ में आप फाइल्स को शेयर कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आप देख सकते हैं इमेज टू टेक्स्ट, यानी आप किसी भी इमेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं।
जैसे मान लीजिए कोई बुक है या नोटबुक है तो उसमें जो भी लिखा हुआ है वो सारे के सारे टेक्स्ट आप स्कैन करना चाहते हैं और वर्ड फाइल के अंदर या नोट के अंदर, नोटपैड के अंदर उनको सेव करना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल ये hindi भाषा को सपोर्ट नहीं करता है। यहाँ पर आपको इंग्लिश का सपोर्ट मिलेगा और भी बहुत सारी भाषाएं हैं वर्ल्ड वाइड जिनको ये सपोर्ट करता है, लेकिन फिलहाल hindi का सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। जैसा कि नेक्स्ट ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं, इमेज टू टेबल। इसका इस्तेमाल करके आप किसी भी इमेज को या किसी भी डॉक्यूमेंट को जिसके अंदर टेबल बनी हुई हो उसको आप स्कैन कर सकते हैं, जो कि टेक्स्ट के रूप में आपको दिखाई देंगी। तो वो जाहिर सी बात है आपको एक्सेल शीट के अंदर देखने को मिलेंगी। जैसा कि नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है साइन ए पीडीएफ, यानी आपके पास में कोई पीडीएफ फाइल है और आप उसको सिग्नेचर करना चाहते हैं, उसके ऊपर साइन करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप उस फाइल को सेलेक्ट करके सिग्नेचर भी कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलता है पिक्चर टू पीडीएफ, यानी यदि आपके mobile के अंदर कोई पिक्चर सेव है तो आप उसको पीडीएफ के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलता है डॉक्यूमेंट टू पीडीएफ, यानी आपके पास में कोई डॉक्यूमेंट फाइल है, कोई वर्ड फाइल है, तो उसको भी आप पीडीएफ में इसके जरिए कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बाद में पीडीएफ टू वर्ड, यदि आपके पास में कोई पीडीएफ फाइल पहले से सेव है आपके स्मार्टफोन के अंदर तो उसको यहाँ से आप सेलेक्ट करके वर्ड फाइल के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलता है स्कैन क्यूआर कोड का। यदि आप क्यूआर कोड को स्कैन करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर क्लिक करके किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलता है रिहर्स विथ कोच। यदि आप टीचिंग वगैरह करवाते हैं या फिर कोई प्रेजेंटेशन फाइल आपने रेडी कर रखी है और उसके ऊपर आप यदि रिहर्सल करना चाहते हैं प्रेजेंटर कोच की सहायता से, तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। लास्ट ऑप्शन आपको देखने को मिलता है क्रिएट ए फॉर्म। जैसे गूगल फॉर्म्स आप क्रिएट करते हैं, सेम वैसे ही microsoft की तरफ से भी ये सुविधा आपको देखने को मिलती है microsoft forms के रूप में, और इसके ज़रिए भी आप वैसे ही सिमिलर फॉर्म्स क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा बीच में आपको जो प्लस का साइन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करके चाहे आपको वर्ड फाइल क्रिएट करना हो, एक्सेल शीट क्रिएट करना हो या फिर पावर पॉइंट की स्लाइड रेडी करनी हो, वो सारे काम इस प्लस बटन पर क्लिक करके आप कर सकते हैं। जैसे आप प्लस के आइकन के ऊपर टैप करते हैं वैसे ही आपको फर्स्ट जो ऑप्शन देखने को मिलता है वो नोट्स का देखने को मिल जाता है, जहां पर क्लिक करके आप नोट्स रेडी कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरा ऑप्शन आपको लेंस का देखने को मिलता है, जिस पर क्लिक करके आप डॉक्यूमेंट्स को स्कैन कर सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन आपको देखने को मिलता है वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट का, जहां पर रेगुलर office के काम आसानी से कर सकते हैं। तो इस तरीके से केवल एक ही एप्लीकेशन के अंदर मल्टीपल काम किए जा सकते हैं और उसके लिए हमें किसी भी तरह की कंप्यूटर या लैपटॉप की आवश्यकता भी नहीं होती। सारे काम हम mobile के ऊपर ही कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं इनमें से किसी फीचर का मैं डिटेल्ड ट्यूटोरियल रेडी करूं तो उसके लिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना और चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।